नमस्कार दोस्तों, मैं धर्मेंद्र मुजिद्रा आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे चैनल में Gujarati chess zone. दोस्तों, मेरे कमेंट बॉक्स में बहुत सारे कमेंट्स आए हैं बहुत बार कि आप सर openings के बारे में बहुत सारे वीडियोस बनाते हो, लेकिन opening हमसे प्रिपेयर नहीं होती, कैसे याद किया जाए, ये एक अहम सवाल है। और मेरे लिए भी ये काफ़ी अच्छा सवाल है कि जब आपको मैं बहुत सारे वेरिएशंस लिखाता हूँ या वेरिएशंस पढ़ाता हूँ, उसके बाद आप उतने सारे वेरिएशंस कैसे याद कर सकोगे, याद रख सकोगे, लाइफ टाइम याद कैसे रहेगा। तो ये भी, इसके लिए भी एक टेक्निक होती है। मैं इसके बारे में आज आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे आपको opening प्रिपेयर करनी है। एक बार आप ये opening मेरे तरीके से प्रिपेयर कर लोगे, फिर ये मेरा वादा है कि आप लाइफ टाइम ये opening भूलोगे नहीं, कोई भी opening. जैसे कि मैं ही पढ़ाता हूँ ऐसा नहीं है, आपको यूट्यूब में बहुत सारे वीडियोस अलग अलग openings के मिल रहे हैं, लेकिन उसको प्रिपरेशन कैसे किया जाए, तैयार कैसे किया जाए, उसके मूव बाय मूव कैसे रियल में आप कर सकते हो। तो उसके लिए आपको सबसे पहले अपना जो ली चेस या कोई भी सॉफ्टवेयर है ऑनलाइन गेमिंग, जैसे कि chess.com है, लाइक ली चेस है, उसको ओपन कर देना है। और साथ में मेरी लिखाई हुई कोई भी opening या किसी के भी लिखाई हुई कोई भी opening, जो openings के मूव्स आपके पास लिखे हुए होने चाहिए। जैसे कि ये बुक है मेरे पास, मैं बहुत सारी बुक्स मैंने बनाई है अलग अलग openings के बारे में। ऐसी छोटी छोटी बुक्स मैं बनाता हूँ और हर एक बुक में एक ही opening होती है। जैसे कि ये बुक में how to play against BC4 और how to play against E4। तो मतलब वाइट अगर E4 खेलता है तो उसके सामने हमें ब्लैक से क्या खेलना है, उसके लिए मैंने ये एक opening की बुक बनाई है। ऐसी बहुत सारी बुक्स हैं मेरे पास, जैसे कि स्कैंडिनेवियन डिफेंस अगेंस्ट E4, तो उसके भी बहुत सारे वीडियोस मैंने अपलोड कर रखे हैं, आप देखना चाहे तो आगे के वीडियो में देख सकते हो। तो यहाँ पे मैं जब भी opening प्रिपरेशन करता हूँ तो मेरा तरीका ये है कि मैं एक बुक लेके साथ में बैठता हूँ। मूव्स चोरी नहीं करते हम, मूव्स जब याद करने की कोशिश करते हैं, नहीं याद आता है तो भी हम इसमें बुक में मूव देखेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले पहली टेक्निक, सबसे पहले तो आपको कोई भी opening जब मैं पढ़ाता हूँ तो वो opening के मूव्स पहले ऑन बोर्ड आपको याद करने पड़ेंगे, ऑन बोर्ड तैयारी करनी पड़ेगी, रट्टा नहीं मारना है। मतलब E4, E5, then NF3, NC6, BC4 image करना है और ऐसे तैयारी करनी है opening की। और opening की सबसे अच्छी तैयारी आंखें बंद करके आप जब मूव्स देखोगे तो आपको दिखने लगेंगे बहुत ही शार्प। पर चलो हम शुरू करते हैं कि कैसे opening प्रिपरेशन किया जाए। तो सबसे पहले आपको एक बुक साथ में लेके बैठना है जिस opening के बारे में आप प्रिपेयर करना चाहते हो। अब दोस्तों यहाँ पे मैंने अपना जो ली चेस अकाउंट है ये ओपन कर रखा है। अब ली चेस में हम यहाँ पे सबसे पहले लॉबी में जाएंगे। लॉबी में से कोई प्लेयर सिलेक्ट करेंगे। अब लॉबी में देखें, जैसे कि मुझे कम टाइम वाली गेम ही सिलेक्ट करनी है, ज़्यादा टाइम वाली नहीं। और आप यहाँ से क्विक पेयरिंग में भी जा सकते हो, पर क्विक पेयरिंग में आपको यहाँ पे या फिर जैसे कि क्रिएट गेम में आप जाके अपना टाइम और रियल टाइम और यहाँ पे जैसे कि मिनट्स पर साइड 5 और इंक्रीमेंट हम नहीं करते हैं, यहाँ पे हम 0 इंक्रीमेंट करते हैं। सेटिंग आप अपने हिसाब से सेटिंग कर सकते हो। और यहाँ पे हम रेटेड नहीं करेंगे, कैजुअल करेंगे। 5-0 की मैंने कैजुअल गेम यहाँ पे की है। अब देखो यहाँ पे हम कितने स्ट्रॉन्ग प्लेयर या कितने वीक प्लेयर के सामने खेलना चाहते हैं, इसके लिए बारे में यहाँ दिखाया है कि हम यहाँ से कर्सर जैसे कि -100 या -50 रखते हैं ताकि हमारे रेटिंग के हिसाब से ज़्यादा माइनस प्लस नहीं आए। यहाँ भी हम प्लस भी 50 कर देंगे ताकि प्लस ज़्यादा भी नहीं आए। तो ये आपका जो कैजुअल गेम रेडी हो चुका है। इसके बाद में हम यहाँ से सेटिंग कर देंगे। या अगर आप हम जैसे कि ब्लैक से तैयारी करना चाहते हैं तो ब्लैक से गेम सेट कर दिया हमने। अब देखिए हमारी यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रही है धर्मजी 28, ये मेरा जो अकाउंट नंबर है वो है अकाउंट आईडी। अभी कोई भी प्लेयर यहाँ पे कैजुअल इतने मिनट में खेलने चाहता है तो हमारे सामने खेलने आ जाएगा जल्द ही। तो थोड़ा वेट करना पड़ेगा दोस्तों उसके लिए। और अगर हमें वेट नहीं करना है तो डायरेक्ट लॉबी में से कोई भी प्लेयर को, जैसे कि 5-2, इसको हम कैजुअल है तो ये सिलेक्ट कर लेते हैं, देखते हैं कौन सा। हाँ चलो हमारे लिए ब्लैक ही है। अब यहाँ पे गेम स्टार्ट हो गई। अब NF3 के सामने मैंने बहुत सारी opening बनाई है, तो यहाँ पे हम पहले खेलेंगे D5। अब आप अपनी कोई भी opening, अब D5 और उसके बाद C4। अब हमें यहाँ इमेज करना है कि ऐसे तो कोई मैंने opening प्रिपेयर नहीं की, ये है किंग इंग्लिश opening का स्ट्रक्चर। इसके बाद वाइट G3 और बिशप G2 करेगा। हमें यहाँ पे E6 centre पे हमारा D5 एक पॉन रहना जरूरी है। उसके बाद नाइट जैसे कि बिशप B2 और ये नाइट F6, और यहाँ पे बिशप E7 casual है, हम ये गेम को स्किप भी कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ से ड्रॉ पर करता हूँ अपोनेंट को, अगर ड्रॉ एग्री होता है तो हमारे ओके ड्रॉ एग्री हो गए, एग्री बाय ड्रॉ। तो ऐसे ऐसे आप, ये opening मेरे पास नहीं थी दोस्तों, ये opening मेरे पास अभी बुक में नहीं थी, इसलिए मैंने क्या किया कि इसको अबॉर्ट कर दिया ड्रॉ एग्री करके, या तो हम डायरेक्ट अबॉर्ट भी कर सकते हैं। चलिए हम दूसरी तरीके से देखते हैं, कोई दूसरा प्लेयर ढूंढते हैं। यहाँ पे 3 2 5 2 ये कैजुअल वाला है, दूसरा हाफ बहुत ही कम है इसका टाइम, 15-10 बहुत ज़्यादा हो जाएगा। और ये 3-0 रेटेड है, रेटिंग में मतलब ब्लीज में हम opening प्रिपेयर नहीं कर सकते, थोड़ा सा टाइम तो हमें चाहिए सोचने के लिए। आपको गेम जीतने के लिए नहीं खेलना है दोस्तों, सिर्फ opening प्रिपरेशन के लिए ही ये तैयारी करनी है। तो उसके बारे में देखते हैं, हम कोई और प्लेयर ढूंढते हैं, नहीं है तो हम क्विक पेयरिंग में 10+3 ये रेटेड है, रेटेड में मैं अभी आपके सामने रिस्क नहीं ले सकता क्योंकि मेरा रेटिंग थोड़ा अच्छा है, रैपिड में मेरा रेटिंग 2 2 3 6 जैसा है। तो 5 2 यहाँ पे देखते हैं 10 + 3। अब यहाँ कोई अगर नहीं आता है तो हम अभी क्विक पेयरिंग में जाके क्रिएट गेम में जाके अपना गेम वही स्टैंडर्ड ब्लैक और यहाँ पे सिलेक्ट करके हम बैठ के 5-0 में। अब कोई भी प्लेयर का थोड़ा वेट करना पड़ेगा दोस्तों। वेट करते करते अगर कोई हमें अच्छा प्लेयर मिलता है तो यहाँ डायरेक्ट क्लिक करके आप ज्वाइन कर लो, एकदम आसान है लीचेस में। और मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट सॉफ्टवेयर है जो लीचेस ऑनलाइन, उसमें आप खेलोगे प्रैक्टिस अच्छी मिलेगी। इसमें बहुत सारी ढेर सारी पजल्स भी आएगी, पजल्स कैसे ढूंढना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। अभी तक 5-0 में कोई रेडी नहीं हुआ है तो हमें और थोड़ा वेट करना होगा। 5-3 कैजुअल, चलो यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं, पर यहाँ वाइट आए। अब वाइट दोस्तों आपको बुक लेना है, मेरे पास बुक नहीं है अभी, लेकिन मुझे वाइट के सारे मूव्स याद है। मैं कोले सिस्टम खेलता हूँ, तो how to play against Colle system की बुक, जैसे कि इसी बुक में how to play against Colle system आपने लिखा है, तो ये बुक लेके आप बैठ जाओ। D4 night F6। अब इसमें आपको समझना है कि ब्लैक सेकंड मूव में F6 करता है तो समझ लो कि ब्लैक चाहता है कि किंग्स इंडियन डिफेंस खेलेगा। अभी लेटेस्ट में किंग्स इंडियन डिफेंस बहुत ही फेमस है, तो किंग्स इंडियन डिफेंस की भी आपको तैयारी करनी होगी। और कोले सिस्टम में नाइट F3 second move होता है, नाइट F3 में एज यूजुअल करूंगा, लेकिन अगर ब्लैक E6 करता है तो इसका मतलब वो किंग्स इंडियन नहीं खेलना चाहता है, वो क्लासिकल वेरिएशन में खेलेगा। तो क्लासिकल वेरिएशन में हमें सिंपल E3 करके खेल सकते हैं। B6, bishop D3, मुझे जितने मूव याद है उतने मैं करता हूँ। आप मेरी स्टाइल से, जैसे कि मुझे तो सब कुछ याद है, तो आपको अगर याद नहीं रहते opening मूव्स, जैसे कि मुझे यहाँ तक याद है, उसके बाद सामने वाले ने कैसल किया और यहाँ तो नॉर्मल मूव स्टार्टिंग के होते हैं, बिशप B2, ये सब आपको इजीली याद रह जाएंगे। कॉलेज सिस्टम का स्ट्रक्चर ये होता है, नाइट D2, उसके बाद क्वीन E2, इतने मूव्स मुझे याद है। लेकिन क्वीन E2 में सामने वाले ने नाइट D7 किया है, जनरली नाइट C6 का वेरिएशन है, लेकिन नाइट D7 के सामने मैं कंफ्यूज हो जाऊंगा कि अब मैं क्या करूं। तो अब मुझे यहाँ अपना माइंड यूज करना है। मैं यहाँ पे क्वीन E2 करूंगा और उसके बाद धीरे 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 अपना डेवलपमेंट C5 का रिप्लाई देना है आपको। C4 करके दे सकते हो, जैसे कि उसे ब्लॉक कर दो, pawn takes pawn takes. College system का एक बहुत ही बेहतरीन रूल है कि आपका जो D4 पे पॉन है वो पॉन उधर रहना चाहिए, आप एक्सचेंज करके ये स्क्वायर देना नहीं है। अब क्वीन C7, इसके सामने बेस्ट रिप्लाई होता है रुक C1। जैसे कोई भी छोटे बच्चे को हम पढ़ाते हैं तो क्वीन के सामने रुक का मूव बहुत ही अच्छा होता है। जहाँ जिस लाइन में क्वीन होती है उसी फाइल में आप अपना रुक रख दो, तो आपका जो धीरे धीरे पोजीशन, जैसे कि सामने वाले ने भी रुकी 8 करके हमारी क्वीन के सामने अटैक किया है, एक्सरे अटैक बोलते हैं इसे। अभी कुछ नहीं हो रहा है, हम यहाँ पे रुक भी खेल सकते हैं या फिर नाइट का डेवलपमेंट। अब हमें क्या करना है इसके आगे, जैसे कि हम चलो अभी आपके सामने मैं रुक खेल सकता हूँ या तो फिर वेट कर रहा हूँ कि उसका वेटिंग हो, तो बिशप B1 करता हूँ। सब मुझे कोई मूव सामने वाले को करने देनी कि तुम क्या करोगे, मैं तो ये कर रहा हूँ। चलिए अब यहाँ पे लाइन क्लोज करेंगे E4 और उसके मूव सब ब्लॉक करना प्लान करेंगे हम। E4 night, अच्छा नाइट टेक्स। कुछ मूव्स के बाद आप D4 pawn accept कर सकते हो, निकाल सकते हो वहां से, सिंपल ये भी खेल सकते हो। यहाँ पे अगर पॉन अटैक करना है तो F4 भी कर सकते हो, लेकिन F4 में रिस्क थोड़ा सा है कि नाइट से ये पिन कर देगा तो किंग मूव करना पड़ेगा हमें, कोई बात नहीं है, ऑलरेडी बिशप से ये नाइट सपोर्टेड है, नो प्रॉब्लम। अब देखते हैं सामने वाला क्या करता है, RC8। दोस्तों ये मैं आपको सिर्फ गेम opening के लिए खेल के दिखा रहा हूँ कि opening में आपको तैयारी है तो इस प्रकार करो। उसके बाद विद आइडिया हमें कुछ प्लानिंग तो होना चाहिए ना हमारी गेम में। प्लानिंग के लिए आपको अलग अलग, जैसे कि ये बिशप F6 पे अटैक कर रहा है, ये बिशप H7 पे अटैक कर रहा है, धीरे धीरे क्वीन D3 या फिर queen C2, idea behind this move, knight F1 और क्वीन C2, और उसके बाद ये लाइन खोलने का प्लान कर सकते हो। दूसरा आइडिया आपका ये है कि ये नाइट को यहाँ से रिमूव करके क्वीन F3 और क्वीन H3 करके यहाँ भी अटैक कर सकते हो।
अलग अलग टाइप के अटैक है। अब आपके पास मुझे एक बेस्ट मूव दिख रही है कि E5 next move में हम कर सकते हैं pawn takes pawn, pawn takes pawn, after knight takes, knight takes, और हमें ये लाइट स्क्वायर बिशप का जो है वो लाइन ओपन हो जाएगी डायगोनल। अपोनेंट बहुत ही सोच रहा है, तो देखते हैं क्या कर रहा है। opening प्रिपरेशन आप ऐसे देखो, ये लाइव यहाँ पे हम खेलेंगे E5 जैसे हमने सोचा था। हमें यहाँ पे एक दूसरा प्रॉब्लम ये होगा कि ब्लैक का भी लाइट स्क्वायर बिशप ओपन हो रहा है, तो लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे धीरे धीरे छोटी छोटी थ्रेट लगाना है हमें, जैसे कि क्वीन D3 checkmate threat, यहाँ पे वीकनेस क्रिएट करेगा वो, उसने वीकनेस नहीं बनाई, अब वो डिस्कवर की थ्रेट दे रहा है यहाँ पे। तो सिंपल हम रुक के सामने क्वीन अच्छी नहीं है तो क्वीन E3 कर सकते हैं, पर क्वीन E3 में एक प्रॉब्लम है कि पॉन टेक्स पॉन के बाद में बिशप से क्वीन पिनिंग हो रहा है, तो मेरे हिसाब से ये भी एक बैड मूव है। और पॉन टेक्स पॉन की जो डायरेक्ट थ्रेट है, हम वापस क्वीन E2 कर दें, सबसे बेस्ट ऑप्शन यही है। दोस्तों इसमें ब्लैक के जो पीसेस है वो बहुत ही पैसिव हो गए, मतलब लास्ट रैंक में 4-4 पीस है, जो 2 रुक और 2 नाइट, वैसे कहा जाए तो इनएक्टिव भी है नाइट। तो ये हम नाइट से नाइट F4 आ रहा है तो हमारे लिए थोड़ा डेंजर होगा, हम उससे तुरंत ही एक्सचेंज कर लेंगे। लाइट स्क्वायर बिशप, जनरली लोग बोलते हैं कि बिशप देना नहीं चाहिए, लेकिन मैं ऐसी बात नहीं मानता हूँ, मैं ज़रूरत पड़ने पर बिशप दे देता हूँ, क्योंकि हमारे दूसरे पीस अगर आगे आते हैं डेवलप कर, उसमें हेल्प होती है, तो हमें वो पीस दे देना चाहिए। देखिए यहाँ से एक नाइट के सपोर्ट से दूसरा नाइट G5 पे आएगा। अब धीरे धीरे आपके पीस आगे आ रहे हैं। आप सोचोगे सर तो गेम खेलने बैठ के, लेकिन गेम खेलने से आपको जो कैसे खेलना है, कैसे प्लान बनाना है, मूव्स कैसे होने चाहिए, इसका भी बहुत ही अच्छे आइडिया मिलेंगे।
Bishop compulsory, bishop takes knight, ये हमारे लिए और भी अच्छा हो गया है। अब देखिए यहाँ पे क्लियर वाइट का जो स्ट्रक्चर है बहुत ही बेहतरीन है और ब्लैक की End game में दो पॉन डबल है, तो इक्वल पॉन और पॉन डबल का एडवांटेज हमें मिलेगा। क्वीन एक्सचेंज तो हमारे लिए काफ़ी अच्छा है मेरे हिसाब से, क्योंकि हमें एक मूव एडवांस मिल रही है। अब ये नेक्स्ट मूव हम जल्दी टाइम वेस्ट किए बिना यहाँ पे खेल लेंगे। नाइट D4 भी एक अच्छा प्लान था, लेकिन पहले मेरा ऑलवेज जो पहला रूल है ओपन फाइल में ले लो, उसके बाद नाइट तो अटैक करने वाला ही है रुक पे। ओके, अब यहाँ पे हम बिशप खेल सकते हैं उसके पॉन को पिनिंग के लिए, या फिर पॉन टेक्स पॉन भी कर सकते हैं, या फिर रुक डबल का प्लान भी कर सकते हैं। रुक डबल करना ज़्यादा अच्छा है, पर उसमें उसका आइडिया है पॉन टेक्स पॉन और बिशप से नाइट को पिन करेगा, तो हम बिशप A3 पहले खेल लेंगे। अपोनेंट को जो आइडिया है उसे करने मत दो, तो ही आप गेम जीतोगे। Chess का नियम है सामने वाला जो प्लान करना चाहता है उसका प्लान स्टॉप कर दो, बस वही आपका रिप्लाई होना चाहिए। क्लासिकल गेम में ज़्यादा डीप में सोचना है। मैं अभी खेल रहा हूँ सिर्फ ब्लिस, तो यहाँ पे उसने पॉन टेक्स पॉन, अगर हम पॉन से पॉन मारते तो सिंपल बिशप एक्सचेंज, और हमें बिशप पहले मारना पड़ेगा वरना बिशप लॉस हो जाएंगे। उसके बाद ये शायद पॉन टेक्स नाइट मारेगा। एक पॉन का उसे एडवांटेज होगा, लेकिन हमें डार्क स्क्वायर बिशप का भी फायदा है। बिशप को बचाना जरूरी है। कई बार एक पॉन का कोई इतना डेंजर नहीं होता है, जैसे कि हम इस पॉन को यहीं पे स्टॉप कर देते हैं और दूसरा रुक पीछे लाके इसे कैप्चर करने का ट्राई करेंगे। सिंपल नाइट, नो प्रॉब्लम। अब वो बचाने जाएगा और थर्ड अटैक आने के बाद वो नहीं बच सकता है। देखा, आपको पॉन वापस भी मिल जाएगा। इससे हमें पहले तो हम रुक टेक्स पॉन कर देते हैं।
Rook takes rook, knight versus bishop हो जाएगा, पॉन टेक्स पॉन। अब ये काफ़ी मज़ेदार गेम रहेगी। किंग को जल्दी डेवलप करो, सेंट्रलाइज करो, उसके किंग को जल्दी आने से पहले। ओके, ये एक पॉन यहाँ से नाइट g4 check, और लेकिन हमें टारगेट इधर करना है कि हमारा ये पॉन पास पॉन हो जाए। टाइम से भी आप जीत सकते हो। मुझे पता था कि वो चेक दे के ये पॉन मारेगा, हमें सामने काउंटर में ये पॉन मिल रहा है दोस्तों। इतना फास्ट थिंकिंग भी ज़रूरी है। जैसे कि बिशप चेक, अब उसके नाइट यहाँ पे जो निकल रहा है हमारे पास, उसके सारे स्क्वायर कंट्रोल करने ज़रूरी है। अब हम किंग भी सेंट्रलाइज करेंगे। तो दोस्तों इस प्रकार आप कर सकते हो opening प्रिपरेशन। तो मैं पूरे गेम नहीं दिखा रहा हूँ, लेकिन आपको करना क्या है कि एक बुक लेके मुंह देखना है। मुंह जब तक याद आती है तब तक आप खेलो, और नहीं याद आती है तभी बुक में देखो। तो चलिए मिलते हैं मेरे नए वीडियो के साथ। ये इस प्रकार आप opening का प्रिपेयर करोगे तो जल्दी से opening याद रह जाएगी, और एक बार याद रहेगी तो परमानेंट आप भूलोगे नहीं। तो जल्दी ही मिलेंगे मेरे नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय गुजरात।